हेलो एब्रिवन वेल्कम बैक टू आर यूटूब चाइनल वी तर नियो वीडियो आज की वीडियो में हमनों डिसकस करने वाले हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लिए वीडियो को लाइक शेयर कीजेगा और कमेंट करना मात भूलिएगा कि वीडियो कैसा लगा और किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो यह इसको और शॉट अप मत कीजेगा यह नोर्स फॉम में है इसको आज़िटी से याद कीजेगा सबजने का कोशिच कीजेगा मैप के साथ तो चलिए वीडियो को आगे करते हैं हम लोग भारतिय कांश्य परतिमाएं जैसा कि हम सब जानते हैं कि शिंदू घाटे सभीत वहां की जो लोग थे वह इस कारिक को करने में बहुत कुशल थे ठीक है वे लोग कांसे की मुर्ति को लुप्तमों तक्निक से बनाया करते थे तो क्या है कि जो चलन था वो सिंदू घट सब तसे आया तीना और लोहा को मिला के बनाया जाने लगा और वहां की लोग बहुत बहुत कुशल थे इस काम के लिए और कांसे की मुर्ती बनते थी वो लुप्तमों तक्निक से बनते थे ठीक है मोहन जो जो डोडो से प्राप्त नर्थकी की मूर्ती सबसे प्राचिन कांशे मूर्ती है विहार राजे में चौशा अस्थल से जैन तिस्थकारों की अनेक प्राराह में लुप्त मुण प्रक्रिया द्वारा बना जाती थी बाद मुझ में चांदी और तांबे का उपयोग किया जाना लगा नहीं तो पहले लुप्त मुण तखनी के बना जाता था बुद्ध की अनेक परतिमाएं खड़ी मुद्रा में पाई गई हैं जिन बुद्ध को अभय मुद्रा में दिखाया गया है हम लोग यह देख लिए कि लुप्त मुण तखनीक से बना जाता था अब यह जान लेते हैं कि लुप्त मुण तखनी होता क्या है इसको कहते हैं लौश्ट वेक्स प्रोशेस इसका यह भी नाम है अगर आपको इसाम यह देता है तो यह मैं सुचेगा कि यह द्यूसरा है यही है आपको शेश्याद रखना है तो कैसे बना जाता था यह दो प्रोशेस होड़ा सा सोट में देख लेते हैं परतीमा को जो था जो मुर्ति को मुण का परतिरूप हांतों से त्यार किया जाता था ठीक है मधु मख्य के विशुद मुण से बनते थे हैं कैसे बनते थे हैं मधु मख्य के विशुद मुण से फिर आग में पिखलाया जाता था महीन कपड़े में छाना जाता था ठंडे पाने से भरे बर्तन से उसे निकाला जाता था तो इससे क्या होता था जो ठोश जाता था फिर इसे फरनी से दबाते थे बनाई गई परतीमा के चारो और मोम की इन तारों को तारों से रपेटा जाता था, मिटी रेट और गोबर की लेफ की मूटी परत परतीमा के चारो और लगाते हैं, कांश से मुर्ती बनाना बहुत ही महनत का काम है, यह इसमें लिखा गिया है, इसलिए नहीं आप हम लोग एक्षन भी होना बहुत जरूरी होता है, तो महनत भी है और कुशलता होना भी आप जरूरी होता है, कभी-कभी कांश से मुर्ती बनाने के लिए, पांस धातू का भी उप्यों किया जाता था, क्या था, सोना, चांदी, तांबा, पीतल और सीसा, यह आपको से से याद रखन कि एक अत्रिक्त विशेस्ता या है, वेश सुभाहा थी और बुध बहुत भी इच्छों उन्हें व्यक्तिकत रूप से पूजा करने के लिए कहीं भी साथ ले आते थे, मतलब वो क्या करते थे, कि जो मुर्ती होते थे, उनको जहां भी हो जाते थे, वहां उसको ले आते थ हैं, नालंदा जैसे बुध बॉध क्रिंद्रों में नौशताब्री के आसपास बिहार और बंगाल छत्र में पाल राजवन के इसासन काल के दोरां कांशी की धलाई की एक नई सेलिय स्थित्यों में आई, कांशी धलाई की तक्निक देवी देताओं की कांशी परतिमा बनान जैसे उनका जो होता है बैटने का आशन होता है कि एक पर मौण के पर नीच लटकाया हुआ है यह दर साता है कि इसी विश्पान करने वगले हैं तो हम लोगों ने देखा कांशी मुर्तियां तो हम लोग सबसे पहले हम लोगों ने ये जाना कि वो शिंद्धु घाता से लिए देखने के लिए तो आज की वीडियो में यहीं तर मिलते हुं नए वीडियो के साथ धन्यवाग